पार्टी हो या शार्टी या छोटी मोटी भूख लगे या शाम को कोई अचानक मेहमान आ जाए तो हमें प्रश्न चिन्ह गिर जाए तो क्या बनाए, ऐसा कुछ बनाया जाए नया भी हो और हमारी तारीफ भी हो। तो यहाँ पर हमने बनाए कच्चे आलू और मटर के एक नया स्नैक। रिजल्ट देख सकते हो, अंदर से सॉफ्ट है, बाहर से बहुत ही क्रिस्पी है। हाँ दोस्तों, ये जो नाश्ता हम बना रहे बहुत ही कम खर्च में बनकर तैयार हो जाते हो, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। चलो फिर हम ज़्यादा बातें करते नहीं, रेसिपी बनाना स्टार्ट करते। आपको ये हमारी रेसिपी कैसी लगती तो दोस्तों हमें कॉमेंट करके आपने ज़रूर बताएं। चैनल पर नए होगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। यहाँ पर एक आलू लेना है, कच्चा आलू लेना है। आप देख सकते हो आलू को हमने दो पानी से धो लिया और कपड़े से पोंछ भी लिया हुआ है। अब आलू के हमें छिलके निकाल लेना है इस तरीके से। आलू को हमने अच्छी तरह से छिलका निकाल लिया है। अब यहाँ पे ग्रेटर लेना है, पतला वाला ग्रेटर लेना है, मोटा वाला ग्रेटर ना ले। अब इसे अच्छी तरह से ग्रेट कर लेते हैं। देख सकते हो इस तरीके से पतले पतले लच्छे चाहिए हमें, मोटे वाले लच्छे ना चाहिए, इस बात का आपने ध्यान देना है। एक बाउल में हमें पानी लेना है और आलू हमने अच्छी तरह से ग्रेट कर लिया तो वो इसके अंदर हमें डाल देना। आलू को अच्छी तरह से हमें धो लेना है क्योंकि आलू में जो स्टार्च होता है ना वो हमें नहीं चाहिए दोस्तों। अभी हल्का सा नमक भी डाल देती हूँ, थोड़ा सा ही नमक डालने से जो भी एक्स्ट्रा स्टार्च वो निकल जाएगा और आलू हमारे अच्छी तरह से धोकर हो जाते हैं। हाथों से इस तरीके से धो लेना है दो या तीन पानी से। आलू को हमने दो पानी से अच्छी तरह से धो लिया है। आप देख सकते हो आलू कितने क्लीन हो चुके हैं और अभी इसे एकदम परफेक्ट हो गए हैं। आलू में थोड़ा भी हमें स्टार्च नहीं चाहिए, इस बात का ध्यान देना है। अभी इसे अच्छी तरह से हमें निचोड़ लेना है। यदि हाथों से भी निचोड़ सकते हो या कपड़े से भी निचोड़ सकते हो, जितना आप निचोड़ना चाहते हो उतना निचोड़ना है क्योंकि पानी हमें यहाँ पे थोड़ा भी नहीं चाहिए आलू का। यहाँ पे एक बाउल लेना, बाउल के अंदर आलू हमें डाल देना। आप देख सकते हो थोड़ा भी इसमें पानी नहीं, कुछ भी नहीं। यहाँ पे एक कप हमने मटर लेना है। मटर को हमने हल्का सा उबाल लिया है क्योंकि मटर में हल्का कच्चापन होता है ना, इसलिए उबालने से मटर क्या होता है, कच्चापन निकल जाता है। तो मैं सजेस्ट करूँगी इसे उबाल के ही लेना है। मैंने इसे पहले ही उबाल के रखा था क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाता ना इसलिए। तो इसके अंदर हमने मटर को डाल देना है। यहाँ पर डालेंगे दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई। अब इसे हमें अच्छी तरह से दरदरा पीस लेना है। यहाँ पे देख सकते हो मटर को हमने अच्छी तरह से दरदरा पीस लिया। हाँ दोस्तों, पानी का यूज़ ना करें क्योंकि हमने मटर को उबाल लिया तो उसने पानी पी लिया तो इसलिए एकदम अच्छी तरह से पीस कर हो जाता है। महीन ना पीसे, सिर्फ दरदरा पीसना है। जिस बाउल में हमने आलू के लच्छे डाले थे उसी बाउल के अंदर हमने मटर पीसे ना, वो भी इसमें ही डाल देना है। हाँ दोस्तों, ये रेसिपी बहुत ही नई है, मैं उम्मीद करूँगी ये तरीका आपको बहुत ही पसंद आएगा। एक बार ये तरीके से बनाकर खाओगे ना दोस्तों तो सही में खाते ही रह जाओगे। मैं पे डालेंगे एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ, दो चम्मच तिल। हाँ दोस्तों, जो तिल हम डाल रहे हैं ना, इसका जो स्वाद ना बहुत ही अच्छा लगता है, एक नंबर लगता है। नया स्वाद मैं आपको इसमें देने वाली हूँ, बहुत ही खाने में एक नंबर। एक चम्मच धना पाउडर डाल देना है। इसी के साथ हम डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को क्रश करके ना डालें, ऐसे ही डाला तो भी चलेगा दोस्तों। पाव चम्मच जितनी हल्दी डाल देनी है। हल्दी के साथ डालेंगे आधा चम्मच जितनी कश्मीरी मिर्ची पाउडर, क्योंकि मैंने ऑलरेडी यहाँ पर तीखी मिर्ची डाली है इसलिए यहाँ पे मैंने कलर के लिए कश्मीरी मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ। यदि और ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हो तो मिर्च आप इसमें बढ़ा भी सकते हो। अब चटपटा स्वाद आने के लिए यहाँ पे डालेंगे पाव चम्मच जितना चाट मसाला। यदि चाट मसाला घर पे कभी होता है कभी नहीं होता तो कोई बात नहीं, आप इसकी वजह नींबू का रस भी डाल सकते हो।
आधा इंच अदरक का टुकड़ा इसे हमने ग्रेट कर लिया है। इसे हमें पेस्ट ना डाले दोस्तों, इस बात का आपने ध्यान देना है। यहाँ पे डालेगी ढेर सारा कटा हुआ धनिया। धनिया जितना ज़्यादा होगा ना उतना स्वाद अच्छा लगेगा हमारे टिक्की खाने में। और यहाँ पर जाएगा लास्ट में नमक। नमक नहीं होगा तो मज़ा आएगी नहीं खाने में, है ना। तो नमक स्वाद अनुसार हमें डाल देना है। अब इसे अच्छी तरह से एक मिनट के लिए चला लेना है। अब यहाँ पे अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हो एकदम बढ़िया सा चमचे को कर लेते थोड़ा सा क्लीन। अब यहाँ पे डालेंगे कोटिंग के लिए, यहाँ पे हम डालने वाले हैं तीन चम्मच बेसन का आटा। ये वाला चम्मच यूज़ करना है दोस्तों, तीन चम्मच डाल देना है। यदि कम पड़ा तो डालना है, नहीं तो नहीं डालना है। अब यहाँ पे एकदम क्रंची यानी कि एकदम क्रिस्पी होने के लिए यहाँ पे हम डालेंगे दो चम्मच जितना चावल का आटा। तो भर के डालना है चावल का आटा। अब हाथों से इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। जैसे हमने बेसन का आटा और चावल का आटा इसके अंदर डाल दिया ना, तो तुरंत एक जगह हमने ऑयल गरम करने को भी रख लेना है। यदि आप रख दोगे बाद में गरम करोगे तो इसमें पानी छूट जाता है, तो इस बात का ध्यान ही देना है। जैसे हमें मिक्स कर रहे तो एक जगह गरम ऑयल रखने को रख लेना है दोस्तों, क्योंकि हमारा समय भी बच जाता है और हमारी जो टिक्की ना तो कुरकुरित लगती है खाने में। वो पानी का यूज हमें यहाँ पे थोड़ा यानी थोड़ा भी करना नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी प्याज में भी पानी होता है और जो मटर हमने पीस कर रखे थे उसमें भी पानी था और आलू में तो पानी था ही, क्योंकि हमने आलू में निचोड़ लिया था पानी, है ना। मैं यहाँ पे आपको स्किप करके नहीं मैंने बताया, ये अपने आप अच्छी तरह से डो बनकर तैयार हो चुका है, आप देख सकते हो। अब हाथों को क्लीन कर लेते हैं, छोटी-छोटी टिक्कियाँ बना लेते हैं। हाथों को क्लीन कर लिया और यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल ले लेती हूँ, क्योंकि डो हमारा चिपके ना ना, इसलिए इसे अच्छी तरह से ग्रीस कर लेना हाथों को इस तरीके से। अब जो साइज़ के आप टिक्की बनाना चाहते हो वो साइज़ के आपने इसमें टिक्की बना लेना है। देख सकते हैं थोड़ा भी चिपकता नहीं तेल लगाने से, है ना। अभी यहाँ पे एकदम पतला सा हमें सेप देना है, पतला सा, जैसे हमारी पूरी कैसे होती है, पूरी तो बहुत ही पतली होती है, उतना भी पतला करना है, थोड़ा हमें मोटा करना है। एकदम बढ़िया से एकदम कुरकुरित हमारी ये टिक्की बनकर तैयार हो जाती है। एक बार एक खाओगे दोस्तों तो खाते ही रह जाओगे। अब इसे हमें फ्राई कर लेते हैं। अब यहाँ पे एकदम अच्छी तरह से गर्म ऑयल हो गया। यहाँ पे हम लोग शैलो फ्राई करने वाले हैं दोस्तों। अब एक एक टिक्की यहाँ पे इसमें डालते जाना है इस तरीके से, और तुरंत यहाँ पे ऑयल लगा लेना है और तुरंत इसके ऊपर हमें इस तरह से करते जाना है। फटाफट करना है ये प्रोसेस अच्छी तरह से। और गैस की फ्लेम थोड़ी हमें धीमी करनी, फास्ट ना करें, इस बात का आपने ध्यान देना है। अच्छी तरह से हमें इसमें टिक्की डालते जाना है। और हाँ दोस्तों, तेल अच्छी तरह से गर्म चाहिए, ठंडा तेल बिल्कुल भी नहीं चाहिए, इस बात का आपने ध्यान देना है। जितना पतला साइज आप करना चाहते हो उतना आप इसमें कर सकते हो। तो यहाँ पे इस तरीके से हमें टिक्की डालते जाते हैं। अब यहाँ पे चार टिक्की हमने डाल दी, चमचा ले ले तो इसे हमें इसे पलटी कर लेना है और धीमे आंच पे इसे फ्राई करना है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ये पतली टिक्की है एकदम और कुरकुरित बनकर तैयार हो जाती है। देख सकते हो इस तरीके से, वाह यम्मी यम्मी।
और अच्छी तरह से इसे गोल्डन फ्राई कर लेना है। हाँ दोस्तों, ये नई रेसिपी आपको कैसी लगती है हमें बताना है और एक बार ज़रूर घर पे बनाना है, आपको बहुत ही पसंद आएगी। अचानक कोई मेहमान आ जाए या घर में छोटी मोटी पार्टी हो तो आप इसे इजीली ये आसानी से स्नैक बनाकर खा सकते हो। एक बार बनाकर खाओगे ना दोस्तों तो सही में आपके घर में जो भी मेहमान आएगा ना, आपकी तारीफ़ किए बिना जाएगा नहीं, मैं आपको गारंटी के साथ आपको बताती हूँ। अब इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं। अब यहाँ पे हमारी टिक्की अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है, देख सकते हो एकदम। मैं आपको लेके बता देती हूँ कितनी बढ़िया सी कलर आ चुका है। जैसे इसे मैंने ऑयल में से निकाला, ये थोड़ा भी ये ऑयल पिया नहीं, कुछ भी नहीं, एकदम कुरकुरित हमारे वड़े बनकर तैयार हो जाते हैं। हाँ दोस्तों, ये रेसिपी का नाम आप क्या देना चाहते हो तो प्लीज़ हमें कमेंट करके आपने ज़रूर बताएं, क्योंकि यहाँ पर मैंने मटर और कच्चे आलू की टिक्की नाम दिया है, एकदम कॉमन नाम है, आप कुछ नया नाम दे इसे और हमें बताएं। और इस तरीके से सारी टिक्की हम निकाल लेते हैं और बना भी लेते हैं। तो देखा ना दोस्तों कैसे बना दिया हमने कच्चे आलू और मटर की एक नई यूनिक रेसिपी। रिजल्ट आपके सामने आप देख सकते हो, ऑयल थोड़ा भी यानी थोड़ा भी पिया नहीं। अचानक कोई घर पे मेहमान आ जाए या पार्टी शार्टी हो तो आप इसे इजीली आसानी से बना सकते हो। मैं यहाँ पे आपको तोड़ के बता रही हूँ, बहुत ही क्रिस्पी है। वाह यम्मी यम्मी, जैसे हमारे दाल वड़े कैसे होते वैसे इसे हमने बनाया है। एकदम कुरकुरे थे, अंदर से हल्के से रुई जैसे सॉफ्ट है। उम्मीद करूँगी कि तरीका आपको बहुत ही पसंद आया होगा। तो इस रेसिपी का आप क्या नाम देना चाहते हो दोस्तों तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पे नए होगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।